अब आते हैं Borrowing Cost के ऊपर। मैं आपको इसमें एक बात जरूर बोलूंगा, फोकस मोर ऑन क्वेश्चंस। मैं ना वैसे तो सारे IND AS पे क्वेश्चन पे फोकस करना, लेकिन इसमें अभी तो मैं कंसेप्ट पढ़ा रहा हूं, घर पे जाने का कंसेप्ट पढ़ो भी मत, सीधा क्वेश्चन करना इसका, ठीक है। चलो आ जाओ, करे आ जाओ। सबसे पहले what is the meaning of borrowing cost. Borrowing cost मतलब जब लोन लेते हो तो लोन पे क्या होता है, प्रीमियम, डिस्काउंट, इंटरेस्ट, ये सब होता है Borrowing Cost. इन शॉर्ट आपका जो ई आई आर वाला इंटरेस्ट होता है, ट्रांजैक्शन कॉस्ट हो गया है ना, इंटरेस्ट हो गया, प्रीमियम हो गया, डिस्काउंट हो गया, ये सब Borrowing Cost होता है। तो Borrowing Cost का अपन नॉर्मली क्या करते हैं, नॉर्मली हम इंटरेस्ट ई आई आर वाले को प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हैं। लेकिन स्टैंडर्ड पता है क्या बोलता है, अगर आपने कभी Borrowing Cost क्वालिफाइंग असेट पे इंकर किया है तो उसका Borrowing Cost आप क्या करोगे, कैपिटलाइज करोगे। अब ये ससुरी का नाते क्वालिफाइंग असेट क्या होता है, क्वालिफाइंग असेट मतलब which takes substantial period of time to get ready for its intended use, जिसको बनने में समय लगता है उसको बोलते हैं क्वालिफाइंग असेट। सर समय लगता है, कितना समय लगता है नहीं पता, जजमेंट है। एएस में बारह महीना था, IND AS में कोई समय नहीं है, छह महीना, आठ महीना, चार महीना, कितना भी समय लगे क्वालिफाइंग असेट हो सकता है। तो एग्जाम में क्या करें सर, अजम्पशन लिखकर आ जाना, जो भी नोट है, सिर्फ रेडीमेड असेट नहीं होना चाहिए। अगर असेट रेडीमेड है तो क्वालिफाइंग नहीं हो सकता, बनने में समय लगना चाहिए। जैसे अपन क्वालिफाइंग असेट, सर ऐसे कैसे, सीए बनने में समय लग रहा है ना, आ, अब समझ आया सर, हाँ चलो शानदार, क्लियर <laughs> क्लियर है क्या वाला पार्ट, ठीक है। तो क्या बोलता है, interest and other cost incurred in connection of borrowing borrowing of funds qualifying asset में इंकर किया तो क्या, क्या आएगा वो कैपिटलाइज कर देना, ठीक है। बोलता भी है देखो, borrowing cost incurred for a qualifying asset capitalise, बाकी Borrowing Cost एक्सपेंस आउट अपन कर देते हैं। अब बोलते हैं हाँ सर अब समझ आया सर, असली मतलब तो अब आया है सर। हाँ देखो एग्जाम है इसका मतलब ये नहीं कि टेंशन लेके पढ़ेंगे ये पढ़ेंगे, it is about staying cool and calm. तो जित देखो ठंडा दिमाग से बैठे ना, सुबह से जाना ना बुद्धि के अंदर, क्योंकि तुम खुशी से पढ़ रहे हो, तो है ना ऐसा हंसी खुशी पढ़ने का है, रो दोगे तो है ना पढ़ने का, टेंशन किस बात का, मन तो ना वाले पांच दिन के बाद एग्जाम ही तो है, पढ़ लेंगे, हाँ चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ो। तो सुनो, अब बोरिंग भी दो तरह की होती है, एक होती है स्पेसिफिक बोरिंग। स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है, जो बोरिंग आपने स्पेसिफिकली इसी क्वालिफाइंग असेट के लिए ली थी उसको बोलते हैं स्पेसिफिक बोरिंग। तो स्पेसिफिक बोरिंग में क्या करना होता है, जितना भी इसका Borrowing Cost है वो आप कैपिटलाइज कर देते हो। स्पेसिफिक बोरिंग में आपने कितना फंड कब यूज किया उससे फर्क नहीं पड़ता है। स्पेसिफिक बोरिंग जिस दिन लिया और अगर उस दिन से आपने काम भी शुरू कर दिया है तो सारा स्पेसिफिक बोरिंग का पैसा आप कैपिटलाइज कर सकते हो, मतलब उसका जो भी इंटरेस्ट है यू कैन कैपिटलाइज। हाँ, अगर स्पेसिफिक बोरिंग में जो आइडल फंड्स है उस पर आपने कोई इन्वेस्टमेंट इनकम कमाई तो माइनस कर देना, मतलब actual borrowing cost less investment on temporary income on temporary investment from the borrowings, ये स्पेसिफिक बोरिंग का फंड है। फिर आता है general borrowings. What is the meaning of general borrowings? सब आपका एक नहीं दो तीन लोन थे, पूल ऑफ लोन थे आपके पास अलग अलग इंटरेस्ट रेट के, है ना, आपने रैंडम पर्पस के लिए लिए थे। अब आपने सोचा पैसा खाली पड़ा है तो इसको क्वालिफाइंग असेट में यूज कर लेते हैं, बराबर, तो उसको बोलते हैं जनरल बोरिंग, ठीक है। तो जो भी जनरल बोरिंग है इसका आपको क्या करना पड़ता है, दो स्टेप में कैलकुलेशन करने का। सबसे पहले आप निकालो कैपिटलाइजेशन रेट। ये क्या होता है sir? Nothing but a weighted average cost of capital. कैसे निकालता है सिखाऊँगा क्वेश्चन के अंदर। पहले ये निकालोगे। स्टेप नंबर टू, अब क्योंकि जनरल बोरिंग्स है तो कब कब खर्चा किया वो रेलिवेंट हो जाता है। तो जिस दिन पे खर्चा आपने किया, सपोज आपने खर्चा किया फर्स्ट जुलाई को, खर्चा किया टेन सीआर का, तो ten CR into capitalisation rate into suppose जुलाई को किया तो नाइन बाई ट्वेल्व, ऐसा ऐसा करना है आपको। स्टेप नंबर टू ये है, तो बराबर। तो जितने भी आपके इंटरेस्ट आएँगे टोटल मारो, मिलेगा borrowing cost to be capitalised, ध्यान रखना, ठीक है। आगे फिर आता है पीरियड ऑफ कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइज कब शुरू करोगे, कब सस्पेंड करोगे और कब खत्म करोगे। तो कमेंस तब करना जब खर्चा इंकर करना शुरू कर दिया हो, एक्टिविटी अंडरटेक कर ली हो और Borrowing Cost भी लगना शुरू हो गया हो, तीनों होएगा तब कमेंस करने का। दूसरा सस्पेंशन, मतलब बीच में क्या कभी टेम्पररी स्टॉप करना पड़ेगा क्या? तो अगर आपका असेट में कोई एक्टिव डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, मतलब काम रुका पड़ा है, वर्कर स्ट्राइक पे चले गए, आप, आपको बुखार आ गया तो आप काम नहीं कर रहे, तो वो सब जो काम रुका हुआ है उस केस में आप उतने समय के लिए Borrowing Cost कैपिटलाइज नहीं करोगे। और तीसरा सेसेशन, मतलब Borrowing Cost का, Borrowing Cost का कैपिटलाइज स्टॉप कब करेंगे? When the asset is substantially ready for its intended use. जब असेट रेडी हो जाएगा तो you will stop the capitalisation of the borrowing cost. Is this clear to everyone? Yes sir. तो जब भी एसेट रेडी हो जाएगा you will cease the capitalisation, ठीक है। अभी कभी-कभी ये भी होता है कुछ कुछ असेट पार्ट्स में रेडी होते हैं। सपोज मैंने लोन लिया, उसमें तीन बिल्डिंग बना रहा हूं, अब एक बिल्डिंग रेडी हो गई, दो बिल्डिंग बन रही है, बराबर। तो क्या ये इंटरडिपेंडेंट है? आंसर इज नो। जो रेडी हो गई उसको अपन यूज कर सकते हैं ना, तो जो बिल्डिंग रेडी हो गई उसका कैपिटलाइजेशन अपन स्टॉप कर देंगे, जो बिल्डिंग अभी तक बन रही है उसका अपन कंटिन्यू करने का। तो अगर इसका मतलब अगर असेट्स पार्ट्स में रेडी होता है और जो पार्ट रेडी हो गया it is capable of being used separately, तो उसका कैपिटलाइज स्टॉप कर देना, बाकी सबका कंटिन्यू करना, सिंपल है, क्लियर। बस उसके बाद है एक्सचेंज डिफरेंस वाला कंसेप्ट, इसको मैं क्वेश्चन के थ्रू समझाऊँगा बस, बाकी अदर एलिमेंट कंसेप्ट को भी क्वेश्चन के थ्रू अपन कवर कर लेंगे। तो ये बेसिक फंडा था, ठीक है, Borrowing Cost के बारे में। अच्छा, अब आप डायरेक्टली क्वेश्चंस पाओगे Borrowing Cost के, ठीक है, Borrowing Cost के क्वेश्चंस पे आ जाते हैं अपन फटाफट से। अच्छा, Borrowing Cost के जितने भी क्वेश्चन चालू करूँगा उसके पहले मैं भूल जाऊँ तो एक चीज याद करा देता हूँ मैं आपको। Borrowing Cost में मैंने जब आरटीपी का वीडियो लिया था, आरटीपी मई 23 का, तो उसमें Borrowing Cost का एक शानदार क्वेश्चन जो मैंने वहाँ करवाया हुआ है, तो वो प्लीज कर लेना।
मैंने करवाया ना उधर, तो वो प्लीज मत स्किप करना, प्लीज कर लेना वो क्वेश्चन। थोड़ा विचित्र क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन है, करके ही जाना है वो वाला क्वेश्चन, पहले बता देता हूं मैं आपको, ठीक है। मैंने आरटीपी के अंदर करवाया हुआ है। सर आरटीपी कब डाली? मेरे यूट्यूब पर सर्च कर, तुमको आरटीपी मिलेगा। वहां, वहां सिर्फ बोरिंग कॉस्ट वाले क्वेश्चन पर जंप मारो, किसी ना किसी अच्छे इंसान ने वहां टाइम स्टैम्प डाला होगा, तो जाके वहां क्लिक कर और वहां जाके देख लेना। बढ़िया क्वेश्चन है, क-, मैं लिख, लिख के रखो, पहले बता रहा हूं मैं आपको, फिर एग्जाम में आ गए तो बोलना मत मिरेकल मिरेकल, हाँ ध्यान रखना। चलो हाँ आगे अब आते हैं, इसके कोई शानदार क्वेश्चन करते हैं। इसके शानदार क्वेश्चनों में एक क्वेश्चन है ये वाला, इलस्ट्रेशन नंबर 13 पे आ जाओ, है ना। <coughs> 13 में क्या है सुन लो। वो बोलते हैं कंस्ट्रक्शन चालू किया, कॉस्ट एस्टिमेट का 7 लैक्स, कितना एस्टिमेट का उससे फर्क ही नहीं पड़ता है मेरे को। कब चालू किया? 1 अप्रैल को चालू किया। To finance the construction specific loan लिया, है ना, तो स्पेसिफिक लोन 2 लाख का लिया। ध्यान रखना जब भी पैसा यूज करोगे पहले हम स्पेसिफिक का पैसा यूज करेंगे, ठीक है। उसके बाद 9% पे लिया स्पेसिफिक लोन, और फिर ये दो है जनरल बोरिंग, तो इसका अपन निकालेंगे weighted average cost of capital, ठीक है, सिंपल। तो कैसे निकालेंगे, ये कैसे निकलता है? टोटल इंटरेस्ट वेटेड एवरेज, मतलब सपोज लोन साल के बीच में लिया तो उतने महीने का इंटरेस्ट लेना, डिवाइड बाय टोटल लोन, बराबर, तो उससे आपको मिलेगा weighted average cost of capital, आसान भाषा में, ठीक है। तो और आपने ये ऐसे ऐसे खर्चा किया है, तो सुनना मेरी बात, स्पेसिफिक बोरिंग में सिर्फ काम शुरू होने से मतलब होता है, इसका पैसा कब यूज किया उससे फर्क नहीं पड़ता है, है ना। काम शुरू हो गया था ना, हाँ सर, तो इसका पूरा इंटरेस्ट आप कैपिटलाइज करोगे, पैसा खर्चा कब किया उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो जैसे, और मैंने क्या बताया था, पहले अपन स्पेसिफिक का पैसा यूज करते हैं, तो 2 लाख का था पैसा स्पेसिफिक के लिए, तो इसमें से 1.5 लाख स्पेसिफिक बोरिंग से यूज किया रहेगा, बाकी 2 लाख में से 50,000 स्पेसिफिक का यूज किया रहेगा। अब ये जो 1.5 लाख है और रिमेनिंग पैसे वो अपन जनरल से यूज करेंगे, ये बात ध्यान रखना। तो अब इसको सॉल्व कैसे करें, तो इसका मैंने एक अच्छा फॉर्मेट बना के रखा हुआ है, आपको मैं दिखाता हूँ इसका फॉर्मेट, रुको, ये देखो फिर गरीबी दिखा रहा है। हाँ, एक बार वो गरीबी दिखाई ना इसने, मैं क्या ही कर लूंगा, रो दूंगा और क्या। सुनना, क्वेश्चन नंबर 13 था ना, ये रहा, देखो। तो कैसे निकालेंगे, सबसे पहले आप निकालोगे कैपिटलाइजेशन रेट, ठीक है, स्टेप नंबर 1। तो कैपिटलाइजेशन रेट कैसे निकालोगे, total interest divide by total borrowings, ठीक है, निकाल लिया। उसके बाद आप निकालोगे borrowing cost to be capitalised. तो पहले स्पेसिफिक बोरिंग पे तो आप डायरेक्ट कैपिटलाइजेशन करोगे। सर टेन बाई ट्वेल्व क्यों लिया, क्योंकि मशीन थर्टी फर्स्ट जैन को रेडी हो चुकी थी, तो अप्रैल से शुरू किया और जब रेडी होगा तब तो बंद हो जाएगा, तो 15,000। जनरल बोरिंग में जो पहले दो खर्चे थे आपने स्पेसिफिक से यूज किए, अगस्त में जो वन लाख फिफ्टी यूज किया वो जनरल का यूज किया था ना, तो one lakh fifty into capitalisation into six by twelve. Six by twelve कैसे, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन, जैन में कंप्लीट होगा 6 महीना, इसलिए छह बाई बारह। अक्टूबर में सेम चार बाय बारह, जैन में चालू किया वन बाय बारह। जब कुछ नहीं बोला गया हो तो मान लेना कि खर्चा आपने महीने के डे 1 पे किया था, ठीक है। चलो, तो टोटल कैपिटलाइज कितना करोगे, ये 15,000 और ये टोटल इतना आप कैपिटलाइज करोगे। अब इस क्वेश्चन में एक और खास बात थी, एंट्री वगैरह मांगी थी, कि जब आप इंटरेस्ट कैपिटलाइज करोगे तो एंट्री क्या पास करोगे, तो टोटल खर्चा आपने कितना किया है, टोटल खर्चा आपने किया है ये 2 लाख और प्लस इतने खर्चे, आपने 8 लाख खर्चा किए, तो ये तो कैपिटलाइज होएगा, प्लस जो Borrowing Cost है ये टोटल वो भी कैपिटलाइज करोगे। अब Borrowing Cost में क्या होता है, सॉरी टोटल, टोटल, टोटल ही है वैसे, हाँ Borrowing Cost में क्या होता है, अब दो असम्पशन होते हैं, या तो आपने अगर इंटरेस्ट पे कर दिया रहेगा या इंटरेस्ट पेबल है। अगर पेबल है तो एंट्री ऐसी आएगी, कैश बिल्डिंग पूरा 837 to cash bank 8 lakh to interest payable इतना। लेकिन अगर इंटरेस्ट पूरा ही पे कर दिया होगा आपने तो फिर आप डायरेक्टली टू कैश बैंक पूरा कर सकते हो। सिंपल है वाला पार्ट, ठीक है, ध्यान रखना। ये था अपना इलस्ट्रेशन नंबर 13। सिंपल क्वेश्चन इतना क्रिटिकल नहीं है, जो क्रिटिकल है वो इलस्ट्रेशन नंबर 14 है। क्यों? ये पढ़ के इंसान डरेगा, है बहुत सिंपल, लेकिन पढ़ के उसको थोड़ा सा नर्वसनेस महसूस होएगा। क्यों? थियरी फॉर्मेट में ऐसा दिया हुआ है, तो जब थियरी देखते हैं ना इंसान डर जाता है, बट सिंपल है वैसे। क्या बोलता है सुन लो, बोलता है हमने खर्चा वगैरह इंकर किया है, ठीक है, क्या खर्चा इंकर किया है, ये सारे खर्चे इंकर किए, इतना खर्चा टोटल हुआ है, ठीक है। फिर बोलता है हमारे पास बहुत सारे बोरिंग्स थे। अब ऊपर वाले क्वेश्चन में क्या था, स्पेसिफिक बोरिंग एक है अलग से दिया हुआ था, जनरल बोरिंग का ऐसा टेबल में दिया हुआ था। इस क्वेश्चन में फर्क इतना है कि ये ना ये सिर्फ स्टेटमेंट फॉर्म में दिया हुआ है, बट दिया हुआ डायरेक्टली ही है, सिर्फ स्टेटमेंट फॉर्म में दिया हुआ है कि ये स्पेसिफिक बोरिंग है, स्पेसिफिकली स्पेसिफिक बोरिंग है, तो इसका इंटरेस्ट कितना है, 65 इंटरेस्ट था और 20 इंटरेस्ट की इनकम है, तो नेट इंटरेस्ट कितना कैपिटलाइज करोगे, 45,000 स्पेसिफिक बोरिंग पे, और बाकी तो जनरल बोरिंग है आपके। तो बस इसका आप क्या निकालोगे, weighted average cost of capital, बस। तो मेरे ख्याल से वो क्या हुआ रहेगा, इलस्ट्रेशन नंबर 14 है अपने पास, यस ये रहा, देखो तो ये कैपिटलाइजेशन रेट निकाला जनरल बोरिंग के लिए, ठीक है, Borrowing Cost to be capitalised. तो पहला तो आप स्पेसिफिक बोरिंग का पैसा यूज करोगे, तो मैं बोलूं पहले आपके पास स्पेसिफिक बोरिंग था कितना, कितना था, 4 ईयर 7 लाख रुपीस था, तो आपने इसका 2 लाख स्पेसिफिक के लिए यूज किया रहेगा, इस 6 में से 5 लाख स्पेसिफिक यूज किया और सिर्फ 1 लाख जनरल के लिए यूज किया रहेगा, तो 1 लाख पे आएगा आपका जो भी है कैपिटलाइजेशन रेट इंटू मंथ्स का वेट्स, बराबर। 31 दिसंबर को जो खर्चा किया उस पर भी 3 महीने का आएगा। एक खर्चा आपने साल के लास्ट डे पे किया तो उस पर आप कुछ भी कैपिटलाइज नहीं करोगे, ध्यान रखना। तो ये टोटल हो गया आपका, ठीक है, सिंपल है वाला क्वेश्चन खत्म हो गया क्वेश्चन, और कुछ नहीं इसके अंदर। ये था इलस्ट्रेशन नंबर 14। फिर आएगा इलस्ट्रेशन नंबर 15। ओ हो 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 हो, इस ये तो क्वेश्चन, आ हा हा, इतना अच्छा क्वेश्चन, इतना अच्छा, मजा आ जाएगा तुमको, बहुत सिंपल है। क्या बोलता है सुन लो। इलस्ट्रेशन नंबर 15 बोलता है एक पेरेंट कंपनी है पी, उसके तीन बच्ची, तीन बच्ची मतलब तीन सब्सिडरी है, ए बी सी, ओके। अब इसमें करना क्या है, इसमें Borrowing Cost 4 कंपनी का देना है, तीनों सब्सिडरी का और एक ग्रुप एज अ होल का, ऐसा देना है, बराबर। अब हुआ क्या, शॉर्ट में समझाता हूं आपको। वो बोलता है पहले 10 लाख का लोन लिया, खर्चा किया 15.4 का, आमदनी अट्ठन्नी खर्चा रुपया, है ना, लो बोरिंग कम लिया खर्चा ज्यादा किया, तो आप पूरे अमाउंट पे कैपिटलाइज नहीं कर सकते, आप सिर्फ बोरिंग के अमाउंट पे कैपिटलाइज कर सकते हो, ध्यान रखना। उसके अलावा बोलता है ये जो खर्चा किया ये पेमेंट अपन ने अपनी ही दूसरे कंपनी को किया है जिसने 10% मार्जिन कमाया, ये मार्जिन वगैरह कमाया, ये ग्रुप में काम आएगा, इंडिविजुअल में काम नहीं आएगा, बराबर। तो इसका सोल्यूशन कैसे बनेगा देख लो, को समझाता हूं मैं। ये रहा स्पेसिफिक बोरिंग टेन लैक्स इंटू सेवन परसेंट, इतना कैपिटलाइज कर दो, कहानी खत्म। आगे फिर कंस्ट्रक्शन कंपनी बोलता है बोरिंग लिया ही नहीं, सिर्फ खर्चा किया दस लाख का क्वालिफाइंग असेट पे। अरे जब बोरिंग ही लिया नहीं तो खर्चा करने से क्या फर्क पड़ता है? अरे जब बोरिंग है ही नहीं तो बोरिंग कॉस्ट है ही नहीं, तो कैपिटलाइज मत करना कुछ भी। अरे जब है ही नहीं बोरिंग तो नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या? तुम समझ रहे हो क्या? तो कुछ भी बोरिंग नहीं है। अरे भाई खर्चा तो किया लेकिन बोरिंग ही नहीं है, तो no interest will be capitalised. आगे बढ़ जाते हैं, है ना। फिर आता है फाइनेंस कंपनी। फाइनेंस कंपनी ने बोरिंग तो लिया है लेकिन खर्चा ही नहीं करा। इस एक, एक आदमी ने बोरिंग नहीं लिया खर्चा कर दिया, एक ने बोरिंग लिया खर्चा ही नहीं करा, तो इसमें भी कोई Borrowing Cost कैपिटलाइज नहीं करेंगे, बिल्कुल क्वालिफाइंग असेट है ही नहीं। ये इंडिविजुअल कंपनी का हो गया। फिर आता है ग्रुप कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ग्रुप में तेरा मेरा मत देखना, देखना टोटल खर्चा क्वालिफाइंग पे कितना किया है और टोटल लोन कितने हैं। ग्रुप में टोटल दो लोन है, एक है सेवन परसेंट का लोन और एक ये वाला सेवन परसेंट का लोन, बराबर दो लोन है, एक और दो, तो दोनों का सेवन परसेंट रेट है, तो सेवन परसेंट डब्ल्यू एस सी सी हो गया, वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल। उसके बाद खर्चा कितना किया, तो दो खर्चे किए थे। ग्रुप में तेरा मेरा मत देखना, तूने किया मैंने किया नहीं, टोटल ग्रुप में क्वालिफाइंग असेट पे कितना खर्चा किया। एक तो फिफ्टीन लाख फोर्टी था, बट ये इंक्लूडिंग टेन परसेंट मार्जिन था, तो अपने को एक्सक्लूडिंग मार्जिन चाहिए ग्रुप पॉइंट ऑफ व्यू से, तो फोर्टीन लाख आता है। और दूसरा खर्चा अपन ने कब किया था, दस लाख का खर्चा किया था क्वालिफाइंग असेट पे, तो ये दो खर्चे पे आप क्या करोगे, Borrowing Cost कैपिटलाइज करोगे, कहानी हो जाएगी खत्म, दैट्स इट। वाह मजा आ गया सर, फील आ गया एकदम ही। आगे बढ़ जाते हैं, आगे आता ओ हो हो फिर आ गया फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हर IND AS में कहां से घुस घुस के आ जाता है, ये तो खास बात है इसकी, है ना। ये शादी का फुप्पा है, हर जगह जाके घुस जाता है किधर में। सुन लो क्या बोलता है, देखो बोलता है how will you capitalise the interest when qualifying asset are funded by borrowings in the nature of bonds that are issued at discount. तो इस केस में आपका जो Borrowing Cost है वो normal face value into coupon नहीं होगा, वो आपका फेयर वैल्यू इंटू ईआईआर होगा, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। और काम चला है दो साल तक, दो साल तक काम चला है, तो दो साल का जो एलटी का इंटरेस्ट है उतना आप कैपिटलाइज करोगे। सर ऐसे कैसे, जरा बताओ हमको कैसे करेंगे, तो दिखाता हूं आपको। इलस्ट्रेशन नंबर सिक्सटीन किधर गया मेरा प्यारा प्यारा राज दुलारा, इलस्ट्रेशन सिक्सटीन ये रहा, देखो। तो आप पहले कैश इनफ्लोज आउटफ्लोज लिखोगे, step number one. Step number two fair value निकालोगे। अब यहाँ कोई सीएफआई नहीं है, मतलब कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, कोई पुराना रिलेशनशिप भी नहीं है और कोई लेवल इनपुट भी नहीं है। ये सब क्या होता है सर, एफआई अगर नहीं आता तो वहां सीखेंगे, ठीक है। तो इस केस में हम डायरेक्टली मानते हैं fair value is equal to TP, तो आपका जो डे वन का इनफ्लो आउटफ्लो है वही आपका फेयर वैल्यू होगा, ठीक है। अगर आप चाहो प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो भी निकालोगे तो भी सेम आंसर आएगा, ठीक है। एनीवेज ईआईआर दिया हुआ है, एलटी बनाओ दो साल का, opening interest at the rate EIR, repayment closing. तो ये जो भी दो साल का इंटरेस्ट है यही आपका Borrowing Cost होगा कैपिटलाइज करने वाला, ऐसा। तो बेसिकली मेजरली ये क्वेश्चन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स का, ये ध्यान रखना। सिक्सटीन शानदार क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन करके जाना।
आगे आता है इलस्ट्रेशन नंबर 17, ये भी मस्त क्वेश्चन है। बोलता है लोन लिया 620 का, लोन का पैसा कैसे यूज किया ये देखना। बोलता है फाइव लाख टेन इंकर किया प्लांट मशीनरी पे, तो इस, इस, इस फाइव लाख टेन पे जितना भी इंटरेस्ट है कैपिटलाइज कर देना। 54 दिया advance to supplier for additional assets, है ना, जो इंस्टॉल करेंगे हम लोग, तो ये भी क्वालिफाइंग असेट पे इंकर किया है। भले ही एडवांस दिया, देखो Borrowing Cost में ये नहीं बोलते खर्चा अक्रू हुआ तब कैपिटलाइज करना, जब आप पेमेंट कर दोगे तब उतना खर्चे पे कैपिटलाइज कर सकते हो, बराबर। तो इसका जितना भी अमाउंट है कैपिटलाइज कर देना। उसके अलावा बैलेंस आपन ने वर्किंग कैपिटल के लिए यूज किया तो वो कैपिटलाइज नहीं कर सकते, ये आप एक्सपेंस आउट करोगे, सिंपल। तो बस जितना भी इंटरेस्ट है वो तीनों के अंदर बांट देना और कैपिटलाइज कर देना। तो जितना भी इसमें प्लांट मशीनरी एडवांस पे जो भी था वो कैपिटलाइज करोगे, बाकी जो वर्किंग कैपिटल पे था वो एक्सपेंस आउट करोगे, खत्म कहानी, हो गया क्वेश्चन, वो लास्ट क्वेश्चन। फिर आता है एक और शानदार क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1। ये सेम क्वेश्चन आईएससी ने दो बार डाला है किताब के अंदर और दोनों बार अलग ट्रीटमेंट किया है। मेरे हिसाब से एग्जाम में आया तो आप दोनों में से कोई भी एक ही याद रखो, दो याद रखोगे तो भूल जाओगे। तो मैं बोलता है ऐसा वाला याद रखो, सिंपल है ये वाला पार्ट, ठीक है। अब ये क्या बोलता है ध्यान से सुनने का ट्राई करना। An entity constructs a new office building, सितंबर में कंस्ट्रक्शन चालू किया, चला दिसंबर तक, और वो बाद में भी कंटिन्यू होएगा बट करंट ईयर में दिसंबर तक चला, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, 4 महीना, ठीक है। फिर बोलता है ड्यूरिंग द ईयर, अच्छा चाहिए क्या इनको, इनको सिर्फ कैपिटलाइजेशन रेट चाहिए, Borrowing Cost कितना कैपिटलाइज करना है वो नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, कैपिटलाइजेशन रेट चाहिए। आगे बोलता है हमारे पास 9% डिबेंचर्स थे, 30 लाख का फेस वैल्यू। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो ओवरड्राफ्ट का है। बोलता है ओवरड्राफ्ट था 4 लाख का, which increase to 8 lakhs in December. Interest was paid on overdraft at 12% until 1st October and then rate increase to 15%. Sir ये क्या जंबल द वर्ड्स का समझा ही नहीं, सुन लो मेरे बात ध्यान से। ओवरड्राफ्ट की बात करता है तो किधर लिख के बताऊं, इधर ऊपर लिख के बताता हूं आपको। ओवरड्राफ्ट सुन लो, ये ओडी है मेरा। तो बोलता है ओडी 4 लाख था, पहले कितने महीने का ओडी, 12 महीने का ले लेते हैं, ठीक है। तो बोलता है 4 लैक्स था which increase to 8 lakhs in December. तो दो ओडी थे, एक 4 लाख का और एक 8 लाख का। पहले 11 मंथ्स के लिए इट वाज 4 लैक्स, फिर लास्ट के 1 मंथ के लिए इट बिकेम 8 लैक्स। फिर क्या बोलता है, इंटरेस्ट वाज 12% अंटिल अक्टूबर। तो पहले 11 महीने में से 9 महीने तक इंटरेस्ट था 12%, उसके बाद ये 2 महीने इंटरेस्ट हो गया 15% और ये वाला एक महीने के लिए इंटरेस्ट हो गया 15%। बस अगर आपने ये टेबल बना लिया तो आपके लिए कहानी सिंपल है। क्यों, आपको क्या निकालना होता है कैपिटलाइजेशन रेट में, total interest divide by total weighted average borrowings, बराबर। अब टोटल इंटरेस्ट कैसे मिलेगा, है ना, टोटल इंटरेस्ट कैसे मिलेगा आपको, या टोटल वेटेड एवरेज बोरिंग्स। तो आप इंटरेस्ट कैसे निकालोगे, 4 lakhs into nine by twelve into twelve percent, है ना, 4 lakhs into 2 months into two by twelve into fifteen percent, 8 lakhs into one by twelve into fifteen percent, total interest overdraft का मिलेगा और डिबेंचर का इंटरेस्ट भी ऐड कर देना उसके अंदर। डिवाइड बाय टोटल बोरिंग्स कैसे मिलेगा, बोरिंग्स में बस रेट मत कंसिडर करो, रेट भूल जाओ। तो बोलोगे 4 लैक्स इंटू इलेवन बाई ट्वेल्व, है ना, सॉरी हाँ नहीं नहीं, 4 लैक्स into nine by twelve, four lakhs into two by twelve और eight lakhs into one by twelve, वैसा। तो रेट भूल जाना बस, वैसा मिल जाएगा आपको सिंपल। तो ये, ये जो टेबल है ये इंपॉर्टेंट है, टेबल है ना, है ना, टेबल है ना, नहीं चलो ठीक है, ध्यान रखना। तो ये अच्छा क्वेश्चन है। अब जो आईसीएआई ने दूसरा तरीका किया है उसमें ट्वेल्व मंथ्स नहीं लिया हुआ है, उसमें सिर्फ चार महीने का कंसिडर किया हुआ है। तो मैं बोलता दोनों में से कोई भी एक याद कर लो, ऐसा करोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। क्लियर है यहां तक? यस, आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद है illustration number, question number two. Question number two आ गया अपने पास। अब वो क्या बोलता है ध्यान से सुनना। वो बोलता है हमारे पास एक लोन है जिसका W S C C eleven percent है, ठीक है। अब वो क्या बोलता है, हमने दो तरीके से खर्चे इंकर किए। अगर आप पूछोगे हर महीने खर्चा अक्रू कितना हुआ तो इतना इतना अक्रू हुआ। और अगर आपसे पूछे कि हर महीना आपने खर्चा एडवांस में कितना दिया, मतलब कैश बेसिस पे देखे तो कैश बेस पे इतना इतना आपने खर्चा किया है। अब जब आप borrowing cost to be capitalise निकालोगे तो आप कितना खर्चा अक्रू हुआ वो देखोगे या कितना खर्चा कैश बेसिस पे पे किया वो देखोगे। तो आइडियली पहले तो अपने को दोनों के हिसाब से निकाल के देना पड़ेगा। तो इसका फॉर्मेटिंग देख लो कैसा है, देख लो इसका फॉर्मेटिंग सिखाता हूँ, ये रहा। तो कैपिटलाइजेशन रेट इलेवन परसेंट दिया हुआ है, ठीक है। Borrowing cost to be capitalised, अगर आप अक्रू के बेस पे देखोगे, सितंबर में खर्चा किया, मार्च तक चला, तो सितंबर से मार्च नहीं, सितंबर से मार्च है ना, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, बराबर सात महीने, तो into eleven percent into seven by twelve. तो ये अक्रूवल के बेस पे मैंने सारे खर्चे का Borrowing Cost निकाला। अगर मैं एडवांस के बेस पे देखूं तो मैंने सारे खर्चे का Borrowing Cost निकाला, ठीक है। अब आइडियली आपको दोनों से आंसर करना है और फिर वो आपसे पूछे अप्रोप्रिएट ज्यादा कौन सा है, तो मैंने ऊपर के ही किसी क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि आपका खर्चा कितना अक्रू हो रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता है, जो आपका खर्चा पे कर रहे हो उससे फर्क पड़ता है। Borrowing Cost में जो खर्चा आपने इंकर किया है, जो खर्चा आपने पेमेंट कर दिया है, उस बेसिस पे आप Borrowing Cost देखते हो, कितना अक्रू हुआ उस बेसिस पे आप नहीं देखते, बराबर। तो पहले तो दोनों के हिसाब से निकालने का, विच एवर इज हायर करके मत आंसर करना ये डी की तरह, ठीक है। कोई तो बोला which ever is higher, a higher नहीं है, हमेशा यही ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा, समझ रहे हो, ध्यान रखना बस। उसका ज्ञान चाहिए तो एक बार रीड कर लेना, बट ज्ञान तुमको याद रहेगा नहीं तो तुम अपने हिसाब से बता देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे फिर आता है क्वेश्चन नंबर थ्री, आरटीपी नवंबर ट्वेंटी टू का क्वेश्चन है, ठीक है। क्या बोलता है देख लो, बोलता है चार फेज है, phase one, phase two, phase three, phase four. बोलता है फेज वन अपना कंप्लीट हो चुका है छह महीने के अंदर, मिड ऑफ द ईयर में phase one and two complete हो गया, ठीक है। Phase one and two mid of the year में कंप्लीट हो गया, तो इसमें जो भी खर्चा, जो भी इंटरेस्ट है, आप सिर्फ छह महीने का कैपिटलाइज करोगे। फेज थ्री एंड फोर चला पूरे साल तक, तो इसका तो आप पूरे बारह महीने का इंटरेस्ट कैपिटलाइज करोगे, सिंपल। अब ये दो फेज का अपन ने बंद क्यों किया? Because they are operational as they are completed, मतलब ये दोनों डिपेंडेंट नहीं है किसी और के ऊपर, बराबर। तो वन एंड टू जब कंप्लीट हो गए उसका कैपिटलाइजेशन स्टॉप कर देना, थ्री और फोर का you can continue, in short खत्म हो गया ये वाला पार्ट। ये था क्वेश्चन नंबर थ्री, शानदार है, बस बाइफिकेट करना है आपको और कुछ नहीं करना है, खत्म हो गया ये वाला पार्ट।
इसी के साथ, इसी के साथ ए डोला रे डोला रे डोला रे डोला, ढाई शाम रोक नहीं, रोक नहीं, रोक नहीं, ढाई शाम रोक नहीं, है ना। तू मिलने को आया था, मैंने बुलाया था, साथ बिठाया था, खाना खिलाया था, वापस न भेजा, होटल में सुलाया, बैंड स्टूडियो में बुकिंग कराया, पर्पल है स्टूडियो, सरक सरक सरक, हा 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 हा, समझ आ गया। तो इसको भी अपन ने क्या कर दिया, सर से, अरे सर से, अरे सर से मजनू, ए मजनू चल गाड़ी निकाल, सरक सरक करते आते फटाफट, चल मजनू, चल मजनू 23 को भी कर सरक सरक सरक। तो इसको भी हो गया अपना सरक सरक सरक। तो मेरे ख्याल से now again we can take a small break, और छोटा सा ब्रेक लेने के बाद, अच्छा मैंने एक और बताया था ना, आरटीपी में 23 का Borrowing Cost का क्वेश्चन करके जाना, तुमको नहीं होता तो मैंने डाल रखा है, कर लेना वो, ठीक है। चलो तो ये भी हो गया सरक। अब अपन छोटा सा लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद अपन फिर करते कंटिन्यू, जितने भी अपन खींच पाएंगे खींचेंगे। और लेक्चर एंड होने के बाद मैं आपको टारगेट भी दूंगा। आज देखो ऐसा नहीं कि मैराथन 9 बजे तक देखा फिर सो गए, बताया था मैंने आपको 7 बजे तक मैराथन लूंगा, उसके बाद आप आधे घंटे का खुद ब्रेक लेना और 4 टॉपिक का टारगेट दूंगा आपको, वो करके ही आज सोना है आपको, ठीक है। तो ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद मिलते हैं। ब्रेक के बाद अपन एक और शानदार IND AS कर लेंगे, ठीक है। कौन सा करेंगे सस्पेंस में रहते हैं, ब्रेक के बाद बताऊंगा। चलो तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye. चलो ठीक। अच्छा ये एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ए रुको रुको रुको, एक रह गया, एक कंसेप्ट रह गया, अरे रह गया, एक कंसेप्ट रह गया, ये वाला Borrowing Cost का एक्सचेंज वाला कंसेप्ट रह गया। ए, रुको, नहीं ब्रेक नहीं है, इधर आओ। हाँ, Borrowing Cost का एक कंसेप्ट रह गया, सॉल्ट एग्जांपल रह गया, अच्छा हुआ किसी ने बता दिया, सुन लो। अब इसका कंसेप्ट समझने का ट्राई कर लो, पहले एक बेसिक कंसेप्ट समझाता हूं आपको Borrowing Cost वाले का। सुन लो क्या बोलता है। बोलता है जब आप फॉरेन से लोन लेते हो ना, तो फॉरेन से जब लोन लोगे और आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गई, तो लोन में जब रेट बढ़ जाती है तो आपका नुकसान हो जाता है। तो देखो जो फॉरेन लोन पे जो इंटरेस्ट भरोगे वो तो कैपिटलाइज कर सकते हो, लेकिन जो एक्सचेंज लॉस है फॉरेन के लोन पे, क्या उसको भी आप कैपिटलाइज कर सकते हो क्या? तो उसका एक लिमिट दिया हुआ है, सुन लेना। सपोज लोन लिया 10,000 का, तब रेट 70 थी, <coughs> अब रेट हो गए 75, ठीक है। अब जो लोन पे आप इंटरेस्ट भरोगे 10,000 पे 5% भरोगे, इंटरेस्ट तो आप ईयर के एंड पे भरते हो, तो 10,000 पे 5% 500 डॉलर्स इंटरेस्ट भरोगे साल के एंड पे, तो 500 इंटू 75, ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन जो प्रिंसिपल अमाउंट पे एक्सचेंज लॉस हो रहा है, दैट इज 50,000 का एक्सचेंज लॉस, कैसे रेट 70 के 75 बढ़ गई ना, तो जो एक्सचेंज लॉस है इसका क्या किया जाए? तो बोलता है एक फॉर्मूला है मैक्सिमम कैपिटलाइजेशन का, आप मैक्सिमम कितना कैपिटलाइज कर सकते हो। वो बोलता है अगर आप भारत से लोन लेते, अगर आप इंडिया से लोन लेते तो आपको कितना लॉस होता, सॉरी कितना इंटरेस्ट भरना पड़ता। तो मैंने बोला अगर भारत से लोन लेता तो डे वन पे इतना लोन लेता और इतना इंटरेस्ट भरता, बराबर, माइनस आपको ऑलरेडी कितना अलाउ कर दिया है, आपको 37,500 ऑलरेडी अलाउ कर दिया ना, ये, ये दोनों का डिफरेंस जो है इतना आपको मैक्स अलाउ कर सकते हैं कैपिटलाइज करने के लिए एक्सचेंज लॉस, बराबर। तो 50 में से Forty six five hundred you can capitalise. Balance आप क्या करोगे, balance you will transfer to profit and loss. Clear है वाला पार्ट? ये पहला चीज है, सिंपल सा पार्ट, ठीक है। अब इसका एक कंटिन्यूएशन है और वो कंटिन्यूएशन है हमारे प्यारे सॉल्ट एग्जांपल के अंदर। अब वो बोलता है सुनना, अच्छा अगर फर्स्ट ईयर में लॉस आया तो आप ये करोगे, फर्स्ट ईयर में ही गेन आता, फर्स्ट ईयर में ही गेन आता तो कुछ नहीं करने का था, गेन आया तो सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में, अगर फर्स्ट ईयर में ही गेन आता तो सीधा प्रॉफिट एंड लॉस में। अच्छा अब मैं आता हूँ ये वाले क्वेश्चन पे, ठीक है, ये सॉल्ट एग्जाम्पल में बोलता है वन थाउजेंड का लोन लिया फोर परसेंट पे, रेट तभी फोर्टी थी, बाद में रेट फिफ्टी हो गई, ठीक है। तो पहले तो आप इंटरेस्ट निकालो वन थाउजेंड पे फोर परसेंट, ठीक है, तो वन थाउजेंड पे फोर परसेंट फिफ्टी रुपीज के हिसाब से इतना इंटरेस्ट भरा, ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो। अब जो एक्सचेंज लॉस हुआ फोर्टी माइनस फिफ्टी, फोर्टी से रेट हो गई फिफ्टी, लॉस हुआ एक्सचेंज दस हजार रुपए का, ये लॉस को मैं कैपिटलाइज करूं क्या? तो बोलता है भारत से लोन लेते तो कितना इंटरेस्ट लगता, इतना लगता, माइनस कितना अलाउ कर दिया, इतना अलाउ कर दिया, तो जो बैलेंस है उतना आप कैपिटलाइज कर सकते हो, तो मैक्सिमम इतना कैपिटलाइज कर सकते हो, ठीक है। तो टोटल इंटरेस्ट कितना कैपिटलाइज किया आपने, टोटल इतना कैपिटलाइज किया और इतना एक्सचेंज लॉस आप कैपिटलाइज कर सकते हो, बैलेंस जो भी एक्सचेंज लॉस हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। ये पहला पार्ट था, ठीक है। अब फर्स्ट ईयर नहीं, अब एक साल के बाद नेक्स्ट ईयर फोर्टी से रेट फिफ्टी हो गई थी, फिफ्टी से रेट आपकी हो गई फोर्टी एट, फिफ्टी से रेट गिर के फोर्टी एट हो गई, तो गेन हो गया ना, है ना। तो नेक्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर नहीं सेकेंड ईयर में गेन हो गया। अब गेन कितने का हुआ, देखो सबसे पहले अगले साल में जो भी इंटरेस्ट का अमाउंट है ये तो आप कैपिटलाइज कर सकते हो, इंटरेस्ट में कोई लफड़ा था ही नहीं, तो जितना भी आपका इंटरेस्ट है फोर परसेंट पे वो तो आप कैपिटलाइज करो। प्रॉब्लम है कि नेक्स्ट ईयर गेन हो गया आपको, क्योंकि रेट फिफ्टी से हो गई फोर्टी एट, तो ये गेन का मैं क्या करूं? तो बोलता है to the extent of previous loss, जितना आपने प्रीवियस लॉस कैपिटलाइज किया था उतना गेन आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे। मतलब प्रीवियस लॉस कितना था, ट्वेंटी एट हंड्रेड इतना आपने कैपिटलाइज किया था, to the extent of this loss आप गेन को असेट की कॉस्ट से माइनस करोगे। जैसे कैपिटलाइज करने का मतलब क्या होता है, असेट की कॉस्ट में ऐड करना, रिवर्स कैपिटलाइज का मतलब होता है असेट की कॉस्ट से माइनस करना। तो अब मैं बोलूं ये गेन तो विद इन द लिमिट है, पहले अपन ने लॉस ट्वेंटी एट हंड्रेड कैपिटलाइज किया था, अब गेन टू थाउजेंड लिमिट के अंदर है ना, तो पूरा गेन आप क्या करोगे, असेट की कॉस्ट से एडजस्ट करोगे, दैट इज माइनस करोगे। ये पहला केस था। सेकेंड केस, अगर रेट फोर्टी एट के बदले फोर्टी फोर हो जाती, ये थर्ड ईयर में नहीं जा रहा है, ये सेकेंड ईयर का ही केस भी है कि फोर्टी एट के बदले फोर्टी फोर हो जाती, तो आपका गेन सिक्स थाउजेंड होता उस केस में। तो ऐसे केस में सिर्फ जितना प्रीवियस लॉस था उतना ही आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, दैट इज ट्वेंटी एट हंड्रेड ही आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, बैलेंस गेन जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में। ये सेकंड केस था। अब इसमें तीसरा केस था। तीसरा केस क्या है, बोलता है एक्सचेंज रेट फोर्टी फोर ही होती, लेकिन फर्क ये है बोरिंग्स थाउजेंड की नहीं सिक्स हंड्रेड की रीपे हो चुकी है, तो आउटस्टैंडिंग सिर्फ फोर हंड्रेड है। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, तो उस केस में देखो इंटरेस्ट ऑन फॉरेन लोन जो फोर हंड्रेड डॉलर्स पे रहेगा फोर परसेंट, वो तो आप कैपिटलाइज करोगे, लेकिन जो एक्सचेंज गेन आएगा that will be on four hundred dollar, that is twenty four hundred. अब ये एक्सचेंज गेन चार सौ डॉलर का है, तो आप ये मत बोलना sir it is within the limit of loss, Gain is on four hundred dollars, तो आप इसका इक्विवेलेंट लॉस निकालना। जैसे जो लॉस था ट्वेंटी एट हंड्रेड का, दिस वॉज ऑन थाउजेंड डॉलर्स, अगर इसका फोर हंड्रेड डॉलर्स पर निकालना होता तो कितना निकलता, बराबर। तो इसका equivalent loss as per four hundred dollars would have been one one two zero. तो इतना ही गेन आप रिवर्स कैपिटलाइज करोगे, बैलेंस गेन आप प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करोगे। ये क्वेश्चन आज तक कभी एग्जाम में नहीं आया क्योंकि सॉल्ड एग्जांपल के फॉर्म में है, लेकिन शानदार क्वेश्चन है। आठ मार्क का आ सकता है, पहला केस का दो मार्क, बराबर, मतलब पहला जो लॉस आया उसका दो मार्क और बाकी एक हर एक केस का दो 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 मार्क, तो आठ मार्क का क्वेश्चन बन के आ सकता है। तो प्लीज कर लेना भाई साहब।